जब अपने घर से निकले शाम को करीब साड़े चार बजे तो उसके बाद करीब साड़े पाँच बजे करीब 5.30 पीम ये अपनी गाड़ी में जा रहे थे ये खुद ड्राइव कर रहे थे इनके साथ दो प्राइवेट लोग थे और इनके पीछे गाड़ी थी और दो गाड़ियां सामने से आई और उसमें फिर फाइरिंग हुई और फाइरिंग में इनको बुलेट इंजरी हुई और जब इनको होस्पिटल ले जाया गया देन ही वस डिकलेर ब्रॉट डैट तो ये जो इंसीडेंट है ये एक इंटर गैं राइवल्दी का केस लगता है क्योंकि इनके जो एक मैनेजर है शगन प्रीत इनका नाम आया था जो विक्की मिद्डू खेड़ा वाले मर्डर केस में वो अभी विदेश में ऑस्ट्रेलिया में निकल गए हैं तो उसका रियक्शन में जो लॉरेंस विश्णोई और लॉरेंस विश्णोई गैंग का इसमें हाथ है और इसकी जिम्मेदारी जो है वो लकी उन्होंने ले ली है उनकी गैंग के कैनेड़ा से इसके बारे मैं दो तीन वाते में बताना चाहूँगा अभी तक के जो इसमें इन्वेस्टिकेशन में आया है कि इनके पास सिक्यूरिटी के पंजाब पुलिस के चार कमांडो थे और अभी घल्लू घारा की वज़े से सारे हर साल पंजाब में सिक्यूरिटी से ठिना उट करके फोर्स निकालते हैं जिससे घल्लू घारा के अरेंग्मेंट फूल क्रूफ हों उसमें इनके दो कमांडो विड्रॉ किये गए थे दो कमांडो इनके पास थे लेकिन जब ये गए तो दोनों कमांडो को साथ नहीं लेके गए थे घर पर छोड़के गए थे और राधर ये कह गए थे कि आपको आने की ज़रूरत नहीं है इनके पास एक private bulletproof गाड़ी थी, वो भी नहीं लेके गए थे, तो ये जो fact है, ये मैं आपके ध्यान में लाना चाहूँगा, और केस का investigation चल रहा है, CM साब के आदेश पर, एक SIT बनाने के लिए IG range को मेरी तरफ से क्या दिया गया है, इस मौके पर जो empty case बरामद हुए हैं, 30 के करीब, उससे अलग-अलग बोर के, जैसे 9mm है, 455 है, उससे लगता है कि अलग-अलग बोर के तीन वेपन, कम से कम तीन वेपन इस्तेमाल हुए हैं, केस की तफ्तिश चल रही है, IG range वहाँ पहुँच गए हैं, कैम्प कर रहे हैं, SSP मांसा के अलावा SSP बटिंडा भी पहुँच गए हैं, ओपरेशन्स पूरे इलाके में चल रहे हैं, और पंजाब पुलिस की तरफ से ADG लोईन ओर्डर जितनी force additional mobilize होनी हैं, वो कर चुके हैं, और हमारी पूरी कोशिश है कि इस केस को हम जल्दी से जल्दी solve करें, एक सवाल है, घिजीमी साथ एक सवाल, एक सवाल एक सवाल एक सवाल